खत्वे बंभी आए आए फोल आए ड़ंव रहा आए हॉं कि यह आए क्यों कियो ताइम पास के लिए तुम्हें यही स्कूल मिला था क्या सनी यह नो पुलिस का लफड़ा है न रूम का भाड़ा फूल इंग जॉय तुम लोग शबाब पे दें दो और अपन लोग शराब पे चलो जाके मज़ा करते हैं यहां बेटे क्या चलेगा अचाओ मेरे चांग अच्छा शराफत मुझे बाद बता बोलना रात का घना साया है शीतल चांड की काया है इतना परसीना क्यूं आया है कुछ समय नहीं आया है काने दर लाना आव तरीका अब जब पीते हैं ना तो जुमते हैं अब जाके शराब उस पेड़ को फिला फिर वो भी जुमेगा फिर हवा चलेगी पसीना गूम ले लेगेगा देखो बाई यह दारू बड़ी मुश्किल से ब्लैक में लेकर आया थे तो पीने के बाद अच्छी हवा देना ठीक है मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए भाई एह क्या है रहे पूरा बाटली उसको चणा दिया पर वो तो जुमा ही नहीं आईसे काईसे भाई यह बकड दारू के साथ बियर दोनों को मस्त मिक्स कर डल पेड़ कुदी जूमने लगेगा जा अरे शक्मा क्यों रही है अधी मस्त एसी के जैसे हवा पेखना अब तु जरूर खुमेगा एक दूनी दूनी दू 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 दूनी चार अबे सोनो शेरा पिलाई पीयर पिलाई दूनों इतना प्यार से पिलाया फिर भी सिदे कसिदे खड़ाई मैं दो मैं दो पर दो एक अजय कि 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 अजय क है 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 दो मिनट चांती से नहीं बैठने थेते अभी यह डाले अरे क्या हुआ तुम बेवडों को हाँ यह है क्या है क्यों दे रही है काला जादू मजाक मत करो मैं डरने वाला नहीं हूँ तेरी तो रुख जा छोड़ दो मुझे डराता है तेरी तो यह क्या हो रहा है रनोगा बिरता तेरी चाला यहाईनके ते ढुट आओाईग। भbट़ जैडनके भब शक्वच्चक्वाँ फ получится तेरी ब determination भबच्वकरद एग जाश्चपकरशन deeper बिराम नहीं ओातो वहतने सतनके यहाईनक이라 एक बहुने बाफ बाफ रेक कितनी भयानक बद्बू है कोई अंदर जाकर देखो आखिर सड़ क्या रहा है जो अंदर गया वो कभी बाहर नहीं आएगा जल्दी से कोई कुछ करो मुझे बड़ी जोर से आ रही है जोर से आई है तो तुम ही चले जाओ किसी आदमी को ही अंदर जाना चाहिए हा और तो ने मर्दों को सिर्फ टॉयलेट की ही लाइन में आगे रखा है तीचर तुम साथ चलो तो टॉयलेट क्या जहन्नूम भी चला जाओं ओहो इस टॉयलेट से ज्यादा बद्बू तो तुम्हारे मूँसे आ रही है दूर आ तो यहां से अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है इस प्रॉब्लों की सल्यूशन आ गई है कौन है वो वही मरेली नाक वाली जियत्ती टीचर जनम से ही वो किसी भी चीज को सूंग नहीं पाती वही चुटकारा देगी वरना आप से पहले आपकी नाक की रिटार्मेंट हो जाएगी सर सब ऐसे टॉइलेट के बाहर क्यों खड़े हैं अंदर से बड़ी तेज बगबु आ रही है और यहां किसी में भी चेक करने की हिम्मत नहीं है अब तुम तो सूंग नहीं सकती इसलिए राज दूद बनकर अंदर जाओ और शांती दूद की तरह बाहरा कर बताओ जरूर इस चर्वी की दुकान ने मेरे बारे में सबको बता दिया ऐसे तो मैं देख लूँगी ठीक है सर मैं अंदर जाकर देख लेती हूं हाँ ठीक है क्या कर रहे हो बेटी तुमने इसे बच्चे की तरह क्यों उठा रखा है ये तो कुद्रत का हिस्सा है ना अरे मैं कॉर्परेशन वालों को फोन करता ना वो इसे यहां से ले जाते रहने दीजे ना वो आएंगे और इसे किसी कच्रे के धेर पर जाकर भेग देंगे मैं जल्दी करो ये मरेली नाक वाली ही कुद्टे को ठिकाने लगा सकती थी वरना हम तो जिन्दा कुद्टे को भी हाथ लगाने से डरते हैं सही बोला अगर मैंने दुबारा इस धर्दी पर जन्म लिया तो मुझे तुम्हारे जैसी बनकर ही पैदा होना है मेरे दोस्त क्योंकि तुम्हारी तरह मुझे भी सुने के जबरदस्शक्ती चाहिए रोज जिस दुख से मुझे गुजरना पड़ता है उससे सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ लोगों का फ्यूचर हातों की लकीरों में नहीं मेरे पोपण की चोंच में बंद है अभी अपनी चोंच से तुम्हारा भाग्य बताएगा चलो आजाद मिठू इसका भाग्य बताओ शर्मा क्यों रहे हो बहारा आओ चलो चलो उठाओ तुम्हें भूस खाने की आदत होग अपनी आखों से देख लो कुभेर स्वेम बता रहे हैं अब जो भी काम करोगे उसमें भाग्य तुम्हारा पूरा आसा देगा अभी चाय आटो के पैसे ना हो पर भाग्य खुलेगा तुम बेंस कार में सिग्नलों को तोड़ते हुए दूर तक चले जाओगे समझ गए आपके चार्जिस क्या है खाली बीस रुपए और मिठु का प्राइस तोड़े की क्या कीमत है क्या बोली मिठु बिकाओ नहीं है बता वर्ना तेरे कपड़े बिकवा दूंगी क्या समझते हो पैसे कमाने के लिए इस मासूम से परिंदे का मिस्योस करते हो शर्म नहीं आती क्या कर सकते हो इसे खुली हवा में छोड़ने के बजाए तुमने इसे पिंजरे में बंद करके रखा हुआ है इस बिचारे को अपना तो फ्यूचर कुछ पता नहीं है कि तुम्हारे जैसे बत्तमीज की साथ एसे कब तक रहना पड़ेगा ये दूसरों का फ्यूचर क्या बस आजा मेरा जन्दा चौपन कर दिया तुन्हें पेंट भरने के लिए किसी पर जून करना गलत है तुम्हें पैसे ही चाहिए ना चीफ ये लो शिक लिया फेट भरके खाना हां जुब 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 और ले लो इस दिन गई थी वहाँ पर मुझे तो उसका सामान बहुत अच्छा लगा अगली बर जाओंगी तो खरी दूंगी अरे रुक रुक अरे का भागी ठीक है चलो हलो क्या चाहिए तुम कमाल हो सच में बड़ी प्यारी हो बलकि सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी सोच भी बहुत प्यारी है हां जानता हूं किसी अजनभी को ऐसे सड़क की भीच तारीफ करना अजीब तो है शायद घलत भी हो पर अपने जज़बाद चिपाना भी तो घलत है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं क्या तो मुझसे शादी करूगी तुम तो कुछ कहीं ने रही हो मैंने कुछ गलत कहा तो सौरी हां गलत ही तो है किसी दो बच्चे की मा से यूँ सड़क पर चाटिंग करके सेटिंग करना गलत है मेरे चैसी हाउस वाइफ सर्फ सबजी खरीदने और बच्चों को स्कूल लेने चोड़ने के लिए घर से निकलती है अब तो मैं ऐसे रोक कर मेरी यह आजादे भी चीनना चाहते हो रुको रुको आज तो बहुत ड्रामा हो गया बाबा काम खतम कर गए मैं घर वापस आ रही थी एक बिवकूफ अचानक मेरे पीछा करने लगा मुझे शक हुआ मैं मुड़ी तो देखा कि वो ठीक मेरे पीछे खड़ा हुआ था अच्छा और फिर बस दो मिनिट बात करके वो सी थे मुझ से शाधी करने की बात करने लगा बाबा सुनते ही मेरे तो होश ओड गय है मुझे तो लगा कहीं ये गवार मंगल सूतर जिब में रखकर ना लाया होँ पर मैं हूं तो आपका हिह हूं पता है मैने क्या किया पता मैंने उसे कहा कि भाई साहब मैं पहले सी शादी शुदा और दो बच्चों की माँ भी हूँ, माँ सुनते उसके तो दिल में ठेस पहुँच गए, उसका चेहरा पुरा लाल पीला हो गया, वो लड़का तहीं ये तो नहीं, लगता है शौक होगी, दिव्या, वहाँ बैंच पर यही मम्मी मिली थी ना, हाँ मा, अरे बापरे, लगता ह गई भैस पानी में, तुने जो कुछ भी कहा सब जूट का, पर मैंने इससे सब कुछ सच कहा है, मैंने तो इसे अपना दामाद मान भी लिया है, इसका नाम है जगन, मेरा दोस्त है और इसका दिल सोने का है, बचपन से गुरु कुल में हम साथ ही पले बढ़े, हमारी अपन पर बिलकुल बात करो, मैंने तो इससे घंटा भर बात की, भाई मुझे तो लड़का अच्छा लगा, आज तक जितने भी लड़के तुम्हें देखने आये, तुमने सब को खरी कोटी सुना दिया, पर ये उन जमूरों जैसा नहीं है, जाओ, उपर जाके बात कर लो, मुझे शादी करके घर बसाने में कोई इंटरेस्ट नहीं, क्यों, जहां तक बाबा का सवाल है, मेरी शादी उनका सबसे बड़ा सपना है, पर मुझे लगते हैं मुझे कभी भूल कर भी शादी नहीं करनी चाहिए, तुमारी सुने की प्रॉब्लम के बारे में जानता हूं, पर ये प्रॉब्लम इतनी भी बड़ी नहीं कि तुम किसी को शादी सही इंकार कर दो, प्रॉब्लम तो तब होगी जब मैं तुम से शादी करूगी, मुझे पत्नी बना कर, कदम कदम पर तुम्हें मुश्किलें जहलनी पड़ेंगी, शुरु शुरु में तुम्हें श्याद सब अच्छा लगे, पर जिन्दीगी बर जहल पाओगे, इसकी कोई गैरंटी नहीं है, पत्नी का मतलब सुक्तुक बाटने वाली, ना कि जिन्दीगी भर का बोज, और इसके लावा एक बार फिर, मैं किसी अपने के मौत की वज़ा नहीं बनना चाहती, मा, मा के सैंडल्स गाइब है, मतलब आज भी सबजी लेने मार्केट गई है, चलो अच्छा हुआ, आज मैं गाने सुनते हुए दांस करूंगी, अरे यार, लाइट चली गई, इस लाइट को भी अभी जाना था क्या, नो प्रॉब्लिम, वाप्मैन तो है, जोती, स्कूल से वापस आ गई, पागन लडगी, मा, क्या हुआ, मा, मेरी बच्छा से माँ चली गए, और मुझे पता तक नहीं चला, जो भी मेरे साथ रहेगा, उसकी जान पर खत्रा मंड़ाता रहेगा, इसलिए मैंने लोगों की भलाई को ही अपनी जिन्दगी बना लिया है, अब हर कोई मदर टेरीसा तो नहीं बन सकता लेकिन, उनके बताए रास्ते पर तो चल सकता है, और भलाई के रास्ते पर चलने के लिए, मैं हर बार अपने पती से परमिशन बिलकुल नहीं मांगना चाहती, मैं सिर्फ अपने पती का घर संभालने में जिन्दगी नहीं बिता सकती, एक मिनट, तुम्हारी शादी ना करने की वज़ा क्या है, तुम्हारा कुछ न सूंपा न या लोगों की भलाई में तमाम जिन्दगी गुज़ारना, एक बर फिर से कहता हूँ, मैं तुम्हें बेगाच चाहता हूँ, और फिलाल, तुम्हारे जिन्दगी में बहुत कन्फूशन है, इस ओके, जब ये कन्फूशन दूर हो जाएगी, मैं तुम्हारे सपनों में आने लगूँगा, और जब आने लगूँ, तो बाबा के हाथ मेसेज भीचवा देना, फिर मिलेंगे, एक और बात, देख लेना, एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी ज़रूट, छलो बाइग, तो, क्या पढ़ाया टीचर ने, सोना था अपसराय दिल से सोचती है, आज देख भी लिया, पर वो मेरी होके रहेगी, कोई पसंद आई है, बाइग, हाई जूती, तुम्हारी मर्दी के बिना तुम्हारा पीछा करना, घलत है उसके लिए, आप तुम्हें फोटो जितनी पसंद आई गई हैं, तो, यह घलत ही मैं बार-बार दोहराने को तैयार हूँ, हलो, एथर उधर क्या देख रही हो, मैंने सोच लिया, शादी तो तुमसे ही करूँगा, मैं अपनी पूरी जिन्दगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊँगा, तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया ना, तो कसम खा के कहता हूँ, देवदास बन जाऊँगा, मैंने तो बोल दिया, अब तुम्हारी मर्सी, पापा बोल रहा हूँ, दमाज जी ने एक वीडियो भेजी देखी, कैसी लगी वो, एक तब हीरो लगता है, पूरे शराबी है आप, जितना पीनट पियो, ठीक है, ठीक है, मुझे से बात पस करना, आओ बेटी, साथ सप्ता पूरे हो गए न, कार्थिक पूर्णिमा के दिन तुम्हारा व्रत भी पूरा हो गया, देवी मा, तुम्हारी सारी मनो कामनाई जरूर पूरी करेंगी, ये लो, थांक्यू दिदी, संभल के जाना, देवी मा, इस उम्र में लड़कियां अपने लिए अच्छा वर मांगती हैं, पर मैं चाहते हूं कि मेरी शादी ही ना हूँ, मैं नहीं जाते हैं कि मेरी वज़ह से कभी किसी को कोई कश्ट हो, प्लीज, किसी तरह बाबा का मन बदल दीजे, और जगन का भी, जो हर जगा पर जाएं के तरह मेरा पीछा करता है, प्लीज, अरे वह देखूस के साड़ी चल रही है अरे में देखूस के साड़ी देखो अरे बेटा कबसे मैं चिल रही थी कि तुम्हारी साड़ी में आग लगी है तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा था क्या शोर शरावे में कुछ सुनाई नहीं दिया होगा इन्हें सुनाई नहीं दिया लेकिन साड़ी में आग लगने की बास तो आई होगी हर जगा तो दिये जल रहे हैं इसलिए शायद ध्यान नहीं गया होगा चलो जाने दो, इस लड़के के रूप में आकर स्वैम बोले नातने, तुम्हें बचाया है, नहीं तो अनर्थ हो जाता कब से कम आप तो समझ जाओ जोती, तुम्हें भी कोई ख्याल रखने वाला चाहिए इस लिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने तुम्हारी जान बचाई है, मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाऊ, आगे जो तुम्हारी मर्जी वैसे तो स्कूल के अंदर भी साफशुत्रा टॉयलेट बना हुआ है लेकिन खुले में पेड़ के नीचे थंडी हवा में सौच करने का मज़ा कुछ और ही है, कितना मज़ा रहा है औरे वारे वा, अरे, चूप हो जा, अलका होने के टाइम पे काई कुछ डिस्टप कर रहा है, चूप, चूप आज में इस बेड़ को इतना पानी दुगा कि यह हरा बरा हो जाएगा यह जाएगा, चूप, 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 चूप यह रायता किसने भलाया, बोलो मुह में दही है क्या सज बोल दिया तो इनकी भी, मेरी तरह पैंड की लिए हो जाएगी अरे तुम ही कुछ बोल दो, मैंने सारा सामान उतरवाकर रूम बन करके रूम की चाबी इन्हें दे दी थी सर हाँ दी थी ना, मैंने चाबी आपके कमरे में रख दी थी फेर ये कैसे हुआ, अगर चोर घोसता तो चोरी करता ना, ऐसे तहस नाइस थोड़ी करता, किस ने तोड़ा ताला ताला तोड़ने वाले का पता चल गया तो दुम दबा के भाग जाओगे और वाच्मेन, जब रात को हंगामा हुआ तो तुम कहाँ पर थे सर वो क्या है, चुमरो मैं जानता हूँ तुम्हे, सारी गलती तुम्हारी है, रोज रात को पीके टुन हो जाते हो, तुम्हारी कंप्लेंट सुन सुनके मेरे कान पग गए है सबसे सच्चे इंसान शराबी होते हैं साहब अगर डियो साहब यहां इंस्पेक्शन के लिए आ गए, तो क्या जवाब दूगा उन्हें, और कोई रास्ता नहीं है, ध्यान से सुनो, जब तक कैंटीन का स्टॉक नहीं आता, तब तक तुम सब खाने के इस नुकसान को अपने जेब से भरोगे और बच्चों के लिए ख प्लेट ठीक से पकड़ो बिटा, अब तुम आज दीजी, यहां जितने भी टीचर हैं सब अपने अपने घर का खाना खाते हैं, और तुम बच्चों के साथ बैठ कर वही खाना खाती हूँ, जो बच्चे खाते हैं, बहुत अच्छा लगता है, मौसी अंडा दो, जानती तुम्हें तो दो अंडे भी कम पड़ेंगे, चलो शुरू हो जाओ, टीचर पहले खुद खाती है, उसके बाद बच्चों को खाने देती है, टीचर, आपको अंडा पसंद नहीं है ना, तो ये भी तुम ही खालो, थैंक यू, वैसे एक बात बताओ, तुम्हें सब अंडा बिट्टू कहकर क्यों बुलाते हैं, वो क्या है ना, टीचर, जब मैं अपनी मा के पेट में था, तो उन्हें प्रोटीन नहीं मिलता था, इसलिए मेरा पैर तेड़ा हो गया, अब मैं बहुत प्रोटीन खाता हूं, ताकि मेरे बच्चे भी ताकत वर हो, पीचर, इसे पू रखूंगी, और सुबर ना धोकर नाश्ते में खाऊंगी, मेरे पापा नहीं है, हमारे सर पर पाँच लाग का कर्जा है, हम खाने का पैसा बचाते हैं, ताकि ये कर्जा जल्दी खत्म हो जाए, टीचर, स्कूल का खाना नहीं होता, तो हम कुछ नहीं कर पाते हैं, अपनी कोई भी एक दूसरे को ऐसे नामों से नहीं पुकारेगा, तुम्हारा नाम बिट्टू है, और तुम्हारा नाम संध्या है, ठीक है, ओके टीचर, टीचर, प्रिंस्पल साब आपको बुला रहे हैं, तुम चलो, मैं आती हूँ, मैं कम इन सर, कम इन प्लीज, आओ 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 जोती बेटा, अगले हफ़ते एक्जाम्स हैं, तो हमें क्वेश्चन पेपर तयार करने होंगे, अब अगर ये काम मैंने किसी और को सौपा, तो काम पूरा होने तक इन बच्चों के भी बच्चे स्कूल में आकर पढ़ने लगेंगे, लेकिन जोती तुम एक जिम्मेदार टीचर हो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज भले ही थोड़ी देर हो जाए, लेकिन एक्जाम के पेपर्स तुम तयार कर लो ख्लिद खिते हूँ हाँ लगता है मेरी पैंट फिर से कीली होगी नौकरी से जदा मुझे अपनी जान प्यारी है नौदो क्या रहा हो जा पापा किया क fights ठीक इली कारी चान प्यारी है धुशज़ किया प्यारी हुश। अज़ प्राव कर दो खए प्राव कर दो अज़ भास कर दो है किर दो दो झाल.. हुआ हुआ है उच्छे, हेल्प हेल्प इस लड़की ने आपके जान बचाही है बहल बहल शुक्रिया बटी क्या हो यह बटा बता ना बटा बेटी तुम नीचे किस वज़े से आई बता ना छुप क्यों है बटा बस मुझे पता चल गया बाबा पता चल गया कैसे पता चल गया मुझे महसूस हो रहा था वही तो पूछ रहा हो मेटा तुम्हें आप महसूस कैसे हुई क्या तुम्हें वह बजली के तारों की बद्बु महसूस हुई क्या जलते हुए तारों की बद्बु ऐसी होती है एक मिन्ट एक मिन्ट दुखो यह यह सुंगो खु यहाँ इसे सुनहों को फुष्भु आरए नहां उन्हें सुनकर अच्छा लग रहे हैं यहाँ पर तैंत की कुष्भुम्la अरे वाह पेटा तु सूंग सकती है तेरी शक्ति वापस आ गई पेटा यह बगवाल तु सूंग सकती है यह बगवाल तेरे लाग लाग शुक्र है बेटा, आजो, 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 भगवान, तेरा लाख लाख शुम्रा है, बेटा, एक मिनेट, आ, बेटा, यह, आरी, ना, अच्छा नगा, ना, अच्छा नगा, को, क्या बात है, मैडम आपने लड़कों वाला परफ्यूम लगाया है क्या हाँ सही कहा तिम ने पर इसे कैसे बता चला अरे वाँ जी होती मैम तो दिन पर दिन खुबसूरत ही होती जा रही है बहुत सुद्धर पाइप गुद मॉर्निंग मैम गुद मॉर्निंग जीजा बच्चों मैं अपनी आँखें बंद करने वाली हूँ जो बच्चे नहाए नहीं है या जिनकी यूनिफॉर्म गंदी है सब अपनी अपनी सीट पर खड़े हो जाओ तुम सब के सब नहाए नहीं और क्यों मिस बताओ मैं बताओ मेरी मम्मी आपकी बारे में क्या कहती है उस खराब नाक वाली टीचर पर कुछ नहीं पता चलेगा मेरी माँ आपके बारे में क्या बोली पता है प्लीज अब मुझे और कुछ नहीं सुनना आज मैं तुम लोगों को यहां नहीं पढ़ाओंगी आज तो बाल-बाल बज़ करें हुआ है कि अपट खिर उब खिर्ण के बहुत है। कि अबच़िक बहुत है कि आहुत है कि अबचल कि अबचल कि अबचल झाल फॉर वाल इस साइट से ट्रेडर्स एंड कंस्ट्रक्शन वोकर्स यूनियन के लीडर मिस्टर चड़ा की डेड बॉडी मिली है मौत की वज़ा अब तक साफ नहीं हो पाई है पुलिस की टीम अपनी तरफ से मामले की गहराई से जाच कर रही है सेंट्रल हेल्प मिनिस्टर का काफला कभी भी यहां पहुँच सकता है बताये जा रहा है दोरों करीबी दोस्ते जाइन सर सर, मिस्टर चड़ा आपके बड़े ही करीबी दोस्ते उन्हें मानने से किसी को क्या फायदा हो सकता है क्या का रही हो फाल तुका सवाल मत बूछो जाओ यहां से सर, सबसे पूछता जारी है यहां काम करने वाले मिस्टर राम सिंग ने सबसे पहले लाश देखी थी हमने सारे वरकर्स को यहां बुला लिया है और एक एक करके पूछताज कर रहे हैं समझ नहीं आ रहा है उनकी मौत कोई हासा है या फिर मॉर्डर, तफ्तीश चारी है बड़ा घूर घूर पर देख रहा है, जिन्नोंने वोट दिया उनने तो पलट के देखता भी नहीं इसकी डर से खती हुई आँखें देख रहा हो तुमॉ इन आखों में मोत का डर नहीं है, यह आखें कातिल के डर से खटी हुई है यह ग्यारेंटीड मॉर्डर है सर यह किसी एक कातिल का काम नहीं हो सकता अब कातिल एक था या दस थै, मुझे फर्क नहीं पड़ता जो कोई भी था बारा घंटे के अंदर मेरे ओफिस में होना चाहिए उसे मंत्री जी पाचु कक्षा फेल है तुमने पढ़ लिख्या क्या उखड लिया निवाओ अपनी ड्यूटी बारा घंटे हो गये हैं सर बताईए अब क्या करना है वही जो हमेशा करते हैं आसपास कि सारी CCTV फुटेज चेक करो क्या कर रहे हो फोकस करो जार कंट्रोल सेटर मिनिस्टर के घर पे एक बार और काई है सर चेक कर लिया कोई फुटेज नहीं है क्या नौर्ट साउथ में भी कोई फुटेज नहीं सर एस्ट वेस्ट के अलाके में फुटेज नहीं है सर ये तुम क्या बोल रहे हो वो मिनिस्टर हमको मारी डालेगा सर मिनिस्टर को किसने मार दिया क्या मेरे भाईया की मौत कैसे हुई पहले भाईया योगा कर रहे थे थोड़ी देर पुजा पाठकिया फिर किसे ने मार दिया पोस्ट मौटम के मुताविक रुद्राक्ष माला की वज़े से इनकी मौत हुई है बाहर से किसी के आने या जाने का कोई सुबूत नहीं मिला सीसी टीवी फुटेज में भी आपके भाईया और चड़ा जी की मौत के दस मिनिट से पहले से सारी फुटेज पूरी तरह से बरबाद होई है इस खून और उस खून के बीच कोई ना कोई कनेक्शन है मैं खुद कई बार सेब चेक कर चुका हूँ किसी तरह का कोई सुबूत नहीं है पॉसिबल नहीं है भाई फोटो निकाल लिए ये लिजे फोटो देखिए यह तो किसी हाथी का प्यार लग रहे हैं यह कैसे बच गाते रहे हैं मैं अभी फॉरंसिक वाले को बलाएं जल्दी से बुलाएं कितना कन्फ्यूशन है बड़ा ही रेर केस है ये पैर का निशान हच से ज्यादा भारी है ना ये किसी आदमी का लगता है ना औरत का खुलके बोलना जब भी कोई आदमी चलता है भले ही वो 35 किलो का क्यों नहो निशान गहरा बनेगा और आरत होगी तो 85 किलो की क्यों नहो निशान हलका ही बनेगा पर इस निशान में आदमी और आरत दोरू का असर दिख रहा है मतलब किसी किनर का काम है बढ़िया सवाल करेक्ट जवाब देने के लिए मुझे इस पैर के निशान को चेक करना होगा माइक्रो मिलीमीटर रेंज की आक्यूरसी पर फिर सारे फैक्स को मिलाकर चारों तरफ की डेंसिटी पर गौर करने के बाद ही कुछ बता पाऊंगा तो इसमें दो दिन लगेंगे मैं टूर से लोट कर ये काम कर दूंगा बाई गाइज बाई बाई ब्रो तेरी पूर तो यही कराऊंगा सर यहा पर खूला नहीं सर नहीं पता दो दिन पहले मेरा भाई सिंधा था अब मर चुका है काम अभी चालो कर तो स्वीट थांक्स हापी टीछस थे थैंक यू कहा था न मैंने हमें ज़रूर मिलवाईगी तक्दीर कॉफी विदाप शुकर यह मत सोचना मैं कॉफी पिला कर भग-भग सुनातर होगा मेरे माबाप के मरने का मैंने कभी अफसोस नहीं किया कि मैंने कभी उन्य देखा यह भी है कि पर मैने तुम्हें तो देखा है और तुम मेरी जिनदगी में नहीं आई ना है तो बहुत ज्यादे अफसोस होगा कहते हैं एक जयDav चाहिएन चुल्तय। मैंने जिनदगी में बहुत दुख देखै अब सुख चाहिए और तुम मिल मैं इंदेजार करूंगा जब भी जवाब देना हो कॉल कर लेना मुझे बाइ हुआ हरे बापरे सपना था मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोने को मिलाईगी जरूर मैं अपनी फ्रेंड की शादी में जा रहे हूं खाना खा करी आऊंगी जोती बटा तेरी फ्रेंड्स तेरी शादी में कब आएंगी यह तो अब आप ही डिसाइड करेंगे ना बाबा हां अरे मतल तु तैयार है हां बाबा चितने में लड़के मुझे यहां देखने आये सब ने सिर्फ और सिर्फ मेरी कमजोरी ही देखी और कुछ के नजर सिर्फ हमारी चोटी सी जमीन जायदाद पर थी पर जगन वैसा बिलकुल नहीं है बाबा उसे पता था ये फैसला आस पार चितने अरवा पला आगे आँ तिक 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 कि फुट्प्रिंट के डेंसिटी से पता चलता है कि कातिल कोई किन्नर ही है सर आपने बिल्कुल सही कहा ये एक लड़की का ही बाल है मुझे ये सब मत बता है उसका नाम बता कैसी दिखती है कहां रहती है इस बाल की मदद से हम उस तक पहुँच सकते हैं या नहीं इंपॉसिबल है सर इंडिया में ऐसा सिस्टम है ही नहीं इंडिया क्या कहीं भी मुमकिन नहीं है मुम्किन है सर कैसे मुम्किन है दुनिया में पहली बात तीन साल पहले किसी ने ये आविशकार किया था इन लोगों को इन्फरमेशन आर्टिस्ट कहते हैं ये मुझरिम की इस्तमाल की हुई चीज से उसका हुलिया पता लगा सकते हैं ये टेक्निक कभी फेल नहीं हुई क्यासे? लोग जिस टिगरेट को पीकर फेक देते हैं उससे जिस चुइंगम को खा कर थोक देते हैं उससे डिने टेस्ट के इस्तिमाल से उस इंसान का चेहरा बना सकते हैं एकदम सेम टू सेम ऐसे आर्टिस्ट कहा मिलते हैं अमेरिका में ओ अमरीकियों को दिमाग काफी तेज है ये आविशकार इंडियन नहीं किया है प्लीज कम कर एक, को अीज किया है प्लीज को भीज क्लीज को यह दुम्हें पूरा यकीन है यह बाल इसी लड़की का है येस अफकॉस, हंड़िद पसेंट इसका फोटो निकाल और आधार काड़ के डेटा से मैच कर और घसीटते हुए लिया काम हो जाएगा भाई आई यह चल बता जिनको मारा उनसे तेरी दुस्मनी के थी यह मारा उनको जल बता मुझे कुछ नहीं पाता मैं सिर्फ एक टीचर हूँ मैं तो कीड़े मकॉलो तक को तुम सब मुझे मारना चाहते हो तो मार डालो, पर सच में मैंने कुछ नहीं किया, मैंने किसी का खूर नहीं किया, मैं सब आप नहीं कर सकती हुदे, किसी और नहीं मारा होगा हे, बेबी, हमारे सामने आक्टिंग दिखाएगी, प्यार से पूछेंगे तो घुमाएगी, हम सब मिलके तुझे इतना प्यार देंगे कि तेरा मुझ अपने आप ही खुल जाएगा डिलके तुझे अपने बड़ा जाएगी, बेबी का यह खुल जाएगी, बेबी का अपने उस्तरफ नहीं उस्तरफ पे-बे अपनी साड़ी तो ले ले अपनी साड़ी तो ले ले अपनी साड़ी भाइलोग दिल गई इधर इशी है अधार अधारे वह जा रही थी है अधार चुल्ट अधार गाइब आप बढ़ और ख कि Ayala कि अधर बाई यह ज़ा आधे ए है.. यहाँ हुआ पता नहीं भाई अधो जाके देखना फिरह हुआ अभर भीजड़् औरो भाग फिंट जी आप रिसत रिरोन स्खधर सहीन रिरो clipping hmm कर दो, कर दोगा ऑड़िसो भुुल दोगा कर दो कॉन है तूपने पहेचाना है को आधर तो आज पूरे बतीस दिन हो गए है मैंने तुझे मारा नहीं मुझे मुझे कुछ करना मैंने तुम्हारे सारे आद्मियों को मारा और बचे हुए श्रतानों को भी मार डालूंगा चोड़ दो मुझे मुझे बत मार कि उने खुछ जो जो कि उने खुछ ए कि उने गो ना लेख स्टुर्श जो जो कि उने खुछ और सुम्ट आए जड़ खब बॉयाँ। जड़े डियतना! को भी झालए़ बहाval भाइसवे? कर दो दो कि आणने दे ऐ ने कर दो कि दो कौन है यहाँ प्लीज चवाब दो कौन है यहाँ कोई तो मुझे बताओ कि यह क्या चल रहा है तुम कमाल हो सच में मैं अपनी पूरी जिन्दगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताओं तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खाके कहता हूं देवदास बन जाओंगा कंदीर ने हमें मिलवाया भी तो किस रूप में तुम सोच रही होगी कि मेरा यह हाल हुआ कैसे यह बताने के लिए तुम्हें पूरी कहानी सुनानी होगी जोटो कड़ेंगे क्यारे शाने चाही गिर जाती तो लेकिन गिरा तो नहीं न चाल भी और निकल क्यारे चुटो गदने पानी में गिलास दोता है तो बदबु आती है साफ पानी में थोने में क्या तेर को तकलीफ है काम के टाइम में पक पक मत कर नहीं तो गरम पानी से मूह जलाडा लोगा चलने कर वो इच गरम पानी में गिलास काई कोनी दोता है तु सुनो भाइ साप, सुबर सुबर चाय के टरपरी तेपरी डिखाता ही। और टरपरी पुए इसा पटेली दिखाता ही। तेर को बाद में देखता हु। अबे, ये क्या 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 अफ। ओई रहे, गुश्ट थूकने कले को यूर जगा नहीं मिली क्या। माली की कारगंडी करती क्या चिलम चली है देखे ना माली जब से आया है मच मची कर रहा है अपन क्या गलत बोला सब यह बगड़ यह दुकन आप कीचे ना काम दंदा एक डम टका टके एक चाय कितने की दस रुपे की न उसमें दो रुपे लेबर तीन रुपया टोटल खर्चा बोले तो पर गिलास पाच रुपया कमाई और अख़्ा दिन में हजारो गिलास चाय बेशते हो फिर भी आपका ये छोटू गंदे पानी में गिलास दोता है गिलास होट को लगाओ के नाक के बाल चल जाते चलो उसका भी वांदा ने ये भजिया तो खाने की चीज़े न इनको तो कम से कम ड़के रखने का ना मामू सड़क की सारे धूल मिट्टी इन पेच लगे लिए पहले भजिये का पंदरा रुपय दो फिर डाक्टर को हजारो रुपय दो अपन बोला थोड़ा साफ सपाई रखने का कोई जूरूम किया गया दो टके के छोकरे की लंबी सबान तो देखो अब भी अगर साइलेंट नहीं हुआ तो पुलिस बुला के हवालात में बंद करवा जूँगा फुटले चल मामो आपन धूला है समझा तो पुलिस के बारात मत बुला आपनी बारात रेड़ी है देखाऊ तेर को यह चाई की नहीं गंदगी की दुकान है ना इसने हाईजीन क्या पहनी है ना भजियों को ठककर रखा है ना नो स्मोकिंग भोड लगाया है और चाई पत्ती में मिलावट है सीले तो जानता है किसकी दुकान सील कर रहा है दुकान सील करने से मैं डर जाओंगा क्या मैं टी शॉप ओनर्स यूनियन का लीडर हूं समझा इसी शहर में मेरी 152 दुकान है तेरे जैसे 36 ओफिसर आय और गए एक घंटे में यह सील उखाड के तेरे मूँपर मारूंगा मैं ते यह जानकारी देने के लिए धन्यवाद है इसकी 152 दुकानों पर मुझे ताला देखना है वोई पूछे तो बोलना Food Safety Department Assistant Commissioner जगन का ओडर है किसी का बाप यह सील नहीं हड़ा सकता तेरे सब्सक्राइब करने के लिए रास्ते में नेक काम करने के लिए रुग गया था कैसा नेक काम एक एक अचिडेंट हो गया था सर हॉस्पिटल गए थे क्या नहीं वीडियो बना के फेस्बुक पे फीलिंग साड वाला पोस डाला आपको भी टैग किया है सर यह साइकल सब्सक्राइब कर जल से जल्द ऑफिस में आकर मिलो सर सर वो सर पूरी दुनिया पोस्स करती है तब तो कुछ नहीं बोलते है कि सर कल चाय की दुकान आज कहां रेड मारनी है आज कोई रेड नहीं बहुत भूट लगी है चलो कोई खाते हैं ए सकसे ना भूट लगी है तु कि यहां कि यहां सेरिया का बहुत फेमस होटेल है सर थेके ना भी से कितनी भेड लगी है मैं भी रोज इदरी खाता हूं जो कड में तू लहीं हाते हैं सर यहां सेल्फ सर्वेस है आप बैठिये मैं खाना लेके आता हूं और पहले पैसे देना ठीक है आज यूपियाई से क्या खुश्बू आ रहे हैं यह तूखा तुम लोग अपना अपना लेकर आ जाओ रहे सर खाना सूंगने के बाद मैं रुकता नहीं हूँ मैं दूसरे आद से खालूँगा अच्छा हम खाने नहीं आए रेट करने आए सर वाश बेजन बाहर है आप अंदर नहीं आ सकते अभी सॉरी सर दाल गांसली थी सर वो मैं जितना पूछाओ थना बोलो बोल डाला अफिसर हो तब तो सच बोलना ही पड़ेगा जानवरों की चर्वी मिलाते हैं एस्ट बढ़ता है उससे पबलिक दाल के साथ उंगलियां बीच अब डालती है कितने कमीने हो तुम दाल में चर्वी मिला रहे हो उस होटल को वेजिटेरियन समझके लोग लिखते हो देशी की और मिलाते हो चानवरों की चर्वी यह तुने अच्छा नहीं किया, अब तुझे हॉस्पिटल भेजता हूँ तुझे भेजने की ज़रत नहीं, मैं खुछ जाने वाला हूँ सेलेट रुकी दादी सक्सेना, सर, पड़ो इसकी एक्सपारी डेट किया है 23.05.1983, यह तो कंपनी खुलने की डेट है सर, जो जानकारी ज़रूरी नहीं है, वो तो क्लियर है पर एक्सपारी डेट को काटके मिटा दिया गया है इस पैकेट को लिखकर आओ मेरे साथ इस ब्रेट की एक्सपारी डेट बताना चापा तो आपस के उपर, पढ़ना नहीं आता क्या साफ साफ देखने रहा है, तुम्हें पढ़के बता दो मुझे अरे भाई धन्दे का टाइम में दिमाग बहुत कराब करो लिखा इस पर, जाओ जाके अपना काम करो एई, यह अपना काम ही कर रहे है क्या? क्या घूर क्या रहा है, हम फूड सेफटी डेपार्टमेंट से आएं साफ जी और पैकेट ऐसा ही है तो के बास कहें के, पबलिक को मामू बनाने के लिए एक्सपाइरी डेट मिटा के ब्रेड बेच रहा है किसी पैकेट पे डेट नहीं है सर सिर्फ ब्रेड ही ऐसी चीज है जिसे घरी मरीज खरीद कर अपना पेड बार सकते है और तुम उसे खराब होने के बाद बेच रहे ब्रेड की शेल्फ लाइफ सिर्फ चार दिन की होती है अगर दस दिन बाद कोई खाए ना तो जानते युस इंसांट का क्या हाल होगा हो ना क्या है सर बिमार के ऐसी असप्टाल में आएंगे इस टन्दा चलेगा है ना वो बात नहीं साथ इस क atrás के काण्टिन के contractor का नाम क्या है साहभ केंटिन के contractor का नाम क्या है ए है क्या पूछ रहे हैं मुमें ब्रेड भरी है क्या बोलना वोई सॉस्पिटर के डीन है सर बोजे इस मैटर में मत पसाओ साब वरना मेरी कुरसी कट जाएगी साब अकेली सिर्फ तेरी कुरसी नहीं कटेगी आपका मतलब डीन साब सकसे ना तुम पहुच गए ना सर आपके कहे मुताबिक फैक्टरी के सामने ही खड़ा हूँ अगर खोई गाड़ी बहार निकले तो उस पर नज़ार रखना सर एक ब्राउन गाड़ी आ तो रही है ठीक है उस गाड़ी का पीछा करना शुरू कूँ ठीक है सर कहां तक पहुचे सर नॉर्ट साइट फ्राइवर के उपर चीक है पीछा करते रहो सकसे ना सर गाड़ी शहर से बाहर निकल चुकी है इसका पीछा करता रहा तो कण्या कुमारी तक ले जाएगा सर ये मुझे कुछ भी हो जाएँ वो गाड़ी हाथ से नहीं नेकलनी चाहिए सरकारी अफसर होने के व लावजूद कच्रा उठाना पढ़ रहा है सर गाड़ी कच्रा गिरा के चली गई सर अलो स्विच ओफ है जहां जाते हैं चार चार चिलाते रहते हैं मगर अपना फोन चार्ज नहीं करते हैं सक्सिना अरे सर मैंने कुछ नहीं बोला मेरे मूझ से निकल गया है सर क्या करना है सर कच्रे की तलाश लो सर मैं एक आफिसर हूँ और मैं एक सीनियर आफिसर जो हुक मेरे आका सर ये क्या है अच्छा खासा ड्रम तोड़ के फैंक दिया लोग इसमें पानी भानी भरकर रखते हैं हमारे घर में तो राशन रखा जाता है इसमें इसे बेच के दोती नजार तो मिल जाता सर वही तो मैं भी सोच रहा हूँ सक्सेना धूनों यहां कहीं एसा टुकड़ा और है हां सर अरे बाप सर यह ढूण रहेंगे कोई फूड कामपिनी फॉम्मल इं का क्या करेगे सक्सेना समझगया सर कटिंग कटिंग रें कटिंग शेयर करेगा अब गया संबने श्रंदी सब गया कटिंग कटिंग जमीन जैदाल गई सब भीजाला मैने आपकुछ नहीं बचा ये दारूने मुझे नंगा खर दिया भाई इजट उतर गई है तेरी समाल तेरे कहने से कुछ नहीं होने बाला है इदर से निकल वही तो बोला मैं वही ये सब्बन कर दो कटिंग मुझे भी कटिंग में पीनी है अचाई दस रुपे काम है आजा आजा कोई बात में अधा चखने पर भी जीस्ट चोड़ना बता दो अब बता दो ना समान एवम सेवाओं का कर मतलब मतलब उसने हमको समान दिया ना और इस सिवा के लिए हम उसे टिप देते समझा य को ऐसे ही समझ में आता है उनीक लेंग्वेज में समझाने का ना पर एक बात है चाहिदाद बराबर बटे न बटे शराब बराबर बटनी चाहिए बल्कुल सर का पैक थोड़ा स्टॉड़ा बना सकसे न चड़ेगी नहीं तो बताएंगे नहीं तुम कौन हो भाई अभी आग पर तुमने उस नौकरी को लाद मार दी और एसे छोटे से दारू के अड़े पर कटिंग दारू पीते हुए तुम्हें शर्म नी आती मेरे बारे में तुमको कैसे पता शर्म तो आती है सर ऐसी घटिया कंपनी में काम करके शर्म तो आएगी ना महनत और इमानदारी की कोई वैल्यू नहीं है सर सब किताबी बाते हैं उस फेक्टरी में काम करने से अच्छा है मैं याद दारू पीकर अपनी जान गवादू तुम जिस फूड प्रोड़क कंपन क्या करें सर इस बार का बिल भर दूँ क्या मैं जो भी बिल है उसे भर दो और इस अड़े को सील कर दो इपर भी रेड हो गई पता ही नहीं चला बाप रे बाप इस्क्यूज मी रुख जाईए आप लग कौन है और यहां पर कैसे आए वो तलाब से राइट लेके गोल चकर से लेफ्ट लेके यहां पहुंच गये और बोलू फूट सेफटी ओफिसर्स यह क्या नोटंगी है भार हफते आप लोग चले आते अपनी खातिर करवाने के लिए पिछले हफते ही आपकी टीम आई थी हमसे दूद का सैंपल लेकर गई उसे सर्टिफाई भी किया है ओके करके अब फिर से यहां आने का क्या मतलब राब जेंग यह सर्टिफिकेट एम्स का है यह पूने इंस्टिटूट का और यह तुम्हारे अपने डिपार्टमन ने इशू किये हैं अगर कोई प्राब्लम है तो उनसे जाके बात करो ना उसकी ज़रूरत नहीं है प्राबागर अरे तुझे तो निकाल दिया था ना तू ले किया इनको हम इसे लाए हैं चलहाट सुनिये तो सर मुझे अपने बहुत से बात करनी पड़ेगे अरे यो जीनियस इधर जैमर लगें है कॉल वाल जाएगा नहीं है अलो सर एलो बोलने से फोन नहीं लगे या प्राबागर सर सर बिना बॉस के परमिशिन के आप चेक नहीं कर सकते हैं आम वेरी सॉरी सक्से ना जब तक दूद में मिलावट की जाज पूरी नहीं हो जाती अर्भागर रेडी होना रेडी सर बताओ इस दूद में क्या क्या मिला है प्रोटीन की मात्रा बढाने के लिए दूद में मेलमाईन मिलाया गया है मेलमाईन क्या है जब एक लीटर दूद में पानी मिलाकर उसे चार लीटर बनाते हैं तो दूद के अंदर का प्रोटीन लेवल भी घट जाता है इसी प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए ये दूद में मेलमाइन मिलाते है नेक्स्ट दूद को गाड़ा बनाने के लिए इसमें यूरिया भी मिलाया गया है वो भी maximum limit से double मातरा में है सर normally 100 ml में 70 mg ही allowed है पर इसमें 200 mg है सर यूरिया यूरिया तो खेतों में भी नहीं डालना चाहिए अर तुम दूद में मिला कि और क्या के मिला है सर दूद को चिकना बनाने के लिए कॉस्टिक सोडा भी यूज़ किया है ए ये क्या दूद में सोडा डाला हुआ है बेवडे लोग दूद में दारू पियेंगे कॉस्टिक सोडा क्या होता है जबाब दो मुझे डिटरजिंट टॉइलेट और कपड़े दोने में काम आता है वो और तुम जाग बढ़ाने के लिए उसे दूद में डालते हो है ना सर दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करने के लिए फॉर्मिलिन मिलाया गया है फॉर्मिलिन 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 तुम्हें पता है फॉर्मिलिन का सही इस्तमाल क्या होता है लाश को सडने से बचाने के लिए इस केमिकल को तो सूबना भी खतरनाक होता है और तुम इसे दूद मैं मिला रहे हो जिसे मासुम बच्चे पीसे सर, सही माइनों में ये दूद नहीं, स्लो पॉईजन है मारने के बाद भी दूद का इस्तमाल होता है पर तुम लग दूद पिला कर जीते जी लोगों को मार रहे हो पर इन दो मॉश यढूugen जी जहायाँ अए रहायाँ अए लगो ऺदएशस आ आ रही लोगाँ कब से कम अब तो समझ जोती है मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर बाओ हाँ सर शारे से बुछ सवही सलामत है सर ठीक है दस मिनिट में वाचता हूँ सर गुट बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने साबित कर दिया कि तुम कितने काबिल हो जनता तो बस पुलिस लाउ इंफोर्समेंट और इंजिनिरिनिंग डिपार्टमेंट्स के बारे में ही जानती है पर आज तुम्हारी वज़े से लोग फूर्समेंट को भी जाने लगे हैं पहचाने लगे हैं उमेद है तुम्हारे पास सबूत होंगे दिखाता हूं सर इसका नाम सूरच चडड़ा है ट्रेडर्स यूनियन का लीडर और टी शॉप ओनर्स एस्सोसियेशन का प्रेजिडेंट जब हमने इसकी दुकान के टी सैंपल उठा कर चेक किये तो इसकी चाय पत्ती में अफीम मिलाया हुआ पाया गया पर चाय में मिलाने के लिए ओपियम आया कहां से दिनेश वर्मा केरला के सबसे बड़े चाय बागानों का मालिक आम दोर पर टी प्लैंट के 10-12 साल का होने के बाद ही पत्तों में सही ताकत, फ्लेवर और टेस्ट आता है मगर इन टी प्लैंट को 2-3 सालों में तैयार समझ लिया जाए और पत्तियों को जितना हो सके जल से जल तोड़ लिया जाए तो ताकत फ्लेवर और टेस्ट इन में से कुछ भी नहीं मिलता लोगों को इस बिना स्वाद वाली चाय का आधी बनाने के लिए चाय पत्ती में अफीम मिलाये जाता है सर जिसे पीने से कई तरह की बिमारिया हो सकती है सबसे बड़ा खत्रा अतरीका कैंसर इसका नाम है डैनियल क्लीन वाटर कमपनी का मालिक सब जानते हैं रोज छे लीडर पानी पीने से शरीर की चालिस हदार बिमारिया ठीक हो सकती है पर जो इनसान इसकी कमपनी का बना क्लीन वाटर पानी पीता है ऑच्छ हर इलाके में ऐसे डारेक्ट नल से भरी पानी की बोतले बेची नहीं जाती है वहीं बिखती हैं जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है इन बॉटल्स पर लिखा अड्रेस और दूसरी जानकर या सब जोटी होती है ये है विकी मलहोतरा प्राइविट और पब्लिक सेक्टर में जबरदस्त पहुँच रखने वाला बिजनिसमैन हेल्थ मिनिस्टर का एकलोता और लाडला भाई मिनिस्टर के रुसूक का फायदा उठाने का मौका कभी नहीं चूकता और इसका फेवरेट बिजनिस है कुकिंग ओईल सब जानते हैं ज्यादा ओयल हमारी सेहत को नुकसान पहुचाता है पर अगर कोई इसका बनाया तेल इस्तमाल करता है तो उसकी जिन्दगी और छोटी हो जाती है क्योंकि इसका जो तेल है वो रिफाइंड ओयल बिलकुल नहीं है रिसाइकल ओयल है अगर इस घटिया तेल को कोई 50 बार भी यूज़ करें तो भी इसका रंग नहीं बदलता हमेशा एकदम ब्रैंड न्यू लगता है और इसकी विज़ा ये है कि इसमें टार मिलाय जाता है इस तेल को एक बार इस्तमाल करने में कोई बुराई नहीं है पर पहली बार सिर्फ फाइस्टार होटल में ही होता है और उसके बाद उसका क्या होता ही हमने पता करवाया है और वहाँ से सीधा भजिय बनाने वाले और चाय बनाने वालों की टप्री पे जाता है सिर्फ कोकिंग ओईल ही नहीं इसके और भी बड़े-बड़े बिजनिस है जैसे पोल्टी फार्म जो करीब बचाज एकर जमीन पर फैला है किसी चूज़े को बड़ा होने में करीब तीन से चार महीने का टाइम लगता है तब ही ये सेहत मन रह पाते है और इसकी पोल्टी फार्म में पलने वाली मुर्गियों को कॉलिस्टिन नाम की एंटिबाइटिक एंजेक्शन दिया जाता है जिससे सिर्फ तालिस दिनों में ही इनका वजन बहुत बढ़ जाता है इस अबनॉमल ग्रोथ से इने खाने वाले कई बिमारियों के शिकार होते है खास कर अगर इने छोटी बच्चिया खा ले तो साथ से दस साल की उमर में ही उनका शरीर टाइम से पहले जवान हो जाता है उनके पीरियट की साइकल पर बहुत बुरा असर पड़ता है फिर धीरे धीरे बिमारी बढ़ती जाती है और यूट्रिस कैंसर हो जाता है अगला बिजनेस वो चीज़ जो हर घर की जरूरत है दूद मेरे पास उनके खिलाफ दूद में मिलावट करने के सारे सबूत है और इसलिए मैंने कली उनके सबसे बड़े प्रोड़क्शन प्लांट को सील कर दिया था इतना नई हाइब्रिड केला जो कभी नहीं सरता सेफ पर वैक्स की पॉलिश करके उन्हें चमकाया जाता है स्टीम इडली को प्लास्टिक में पकाते हैं कुत्तो के मीट को मटन बोल कर बेचते हैं और ऐसी सेक्डो चीज़ है आज के समाने में खाकर सेहत बनती नहीं है सर उल्टा खाकर वो खराब होती है इस जहरीले खाने को हम जितना ज्यादा खाएंगे उतनी ही तेजी से हॉस्पिडल जाएंगे अगर इस मिलावट को नहीं रोका तो कैंसर और ज्यादा बढ़ जाएगा और ये कैंसर कोई बिमारी नहीं है बलकि धन्दा है इसलिए मैंने उन जगाओं को सील कर दिया मैं अपने तजुर्बे के आधार पर कह रहा हूं जगर मैंने तुम्हारे जैसा इमांदार आफिसर कभी नहीं देखा हम किसी एक को भी बचने नहीं देंगे अच्छा किया तुमने सील कर दिया मैं इन मुझरिमों को कट घरे में खड़ा करूँगा और इनके खिलाफ सक्ट से सक्ट लीगल एक्शन लूँगा सारे के सारे सबूत मेरे हवाले कर दो क्यों सर ताकि सारे सबूत उन्हें लटा दे सिर्फ सूंगे समझ जाता हूँ कि किसी चीज में मिलावट है या नहीं फिर आप तो मेरे सीनियर है आपकी इंसानियत में मिलावट है इतनी सारी फर्म और कमपनी बंद करने के बाद भी मुझे ताजब हो रहा था कि अभी दक आपका कोई फोन नहीं आया उन घलत धंदे वालों ने एक बार भी मुझे रोकने की कोशिश नहीं की तब मुझे अंदाद हो गया तुम सब के सब मिले हुए हो आपने सोचा था ये सारे सुबूत आप मुझसे हाथिया लेंगे न मैंने आपको ये वीडियो इसलिए दिखाए कि शायद ये सब देखकर आपके अंदर का सोया हुआ इंसान जाग जाए मगर अब ही आप इस मिलावट के ख़ड़े नहीं होंगे तो आपको भी जेल जाने से कोई नहीं रोक सकता अबे लॉंडे पहले अपने आपको तो बचा ले सब के सब अपना जमीर बेच चुके हो चुबे सोचा पड़ा लिखा ओफिसर है तो लडाई नहीं जानता होगा चाहता क्या तू है जमीन खोद के गार दूँगा सारे भेड़ी ये सही जगाए कठा हुए हो अपने आपको सरंडर कर दो मेरे कंपनी में पैर रिखते ही सभी ऑफिसर्स के पैर कापने लगते हैं जानता है क्यों क्योंकि उनकी एक फैमिली होती है पर तू तो आनाथ है इसलिए तेरे अंदर डर नहीं है पर तू हम से डरेगा मैं सिर्फ भगवान से डरता हूँ इसलिए आखरी वार्निंग दे रहा हूँ जर्म कबूल करके मेरे सामने घुटने टेको और सरंडर करो वरना तुम्हारी आने वाली नसल भी वही जहर खाएगी जैसे तुम दूसरों को खिला रहे हो चुपकर हमारी नसले खाएगी नहीं बलकि दूसरों के गले में ठूसेंगी आज तो बस ये कमिश्णर हमारा पिला है कल अदालत और सारे मिनिस्टर हमारी जेब में होंगे सुन ऐसे सबूत हम अपनी जूती की नोक पर रखते है अदालत चाहे तुझे छोड़ दे पर मैंने ये वीडियो हर सोशिल साइट पर डाल दिया है जो वाइरल भी हो चुकी है तेरे प्रोड़क्ट पर जो लोगों को भरोसा था वो मैंने तोड़ दिया ऐसे हजारों वीडियो इंटरनेट पर वाइरल होते हैं लोग शौक से देखते हैं, forward भी करते हैं, पर follow नहीं करते हैं. अगर तुझे मेरे product के बारे में पता चल गया है, और माना कि तुने मेरे company seal भी कर दी, तो उसी building में मैं एक और company शुरू करूँगा, logo बदल दूँगा, packaging बदल दूँगा, product का color भी बदल दूँगा, advertise भी रुपे जादा देगी, समझे? मैं ऐसा हरकिस होने नहीं दूँगा. जब तक जनता जीप की गुलाम रहेगी, हम फायदे में रहेंगे. तुम कुनाह कर रहे हो, लोगों के खाने में जहर मिलाकर अपनी जेबे भर रहे हो, तुम्हें अपनी जुर्म की सदा मिलनी ही चाहि आज मसालेदार चीज़े खाते हैं. पहले सुबह उठते ही, लोग चाय पीकर खुद को खुशनसीब समझते थे. आज उठते ही अलग-अलग प्रोटीन शेक पीते हैं, और वो भी मेरे बनाए हुए दूद की बॉटल में मिलाकर कटक जाते हैं. यही तरक्की है, पहले सिर चीज़ें देना मुम्किन है क्या? कल तक भूकर मरने वाले आज भर पेट खाकर चैन से सोते हैं. तो बढ़िया खाना खाकर 80 साल के उमरे तक जीना हर एक के बस की बात नहीं है. तो जो उन्हें पसंद है खाने दो उन्हें, और 40 के उमरे में खुशी-खुशी मर जाने दो तुम्हें कर दिक्कत है? तुम्हारे काले धंदो को बंद कराऊंगा और लोगों को जागरुक बना कर इस मिलावट के खिलाफ खड़ा करूंगा मैं. अगर आज तुझे जिन्दा छोड़ दिया, तो कल सौ खड़े हो जाएंगे और परसो हजार. इस वक्त भी सैकडो टप जाए को कुछ हलतेंगे. बातों में टाइंग वेस्ट बद करो माँ डालो इसे. ठलिजर दुए फर दु़क! बात देशो म suspं़शो ma isn't enough दुएांगे टेरी तुएांगे जब हार.. हुआ! हुआ! अज जज तो फजक neu जो 빵श ईट आपनोरख जोड़े जापनोट जोड़े जाआ जाप जाप जापनों जाप जाप तो प्रजय को ठी आड़ सार अर तर दी तो जड हम औे उनल पकड़ो से घेस तुम एग के बाद एक दुश्मन क्यूँ मना जा रहे हो उन्हें लोगों के खाने में जहर मिलाने सो रोखना गलत बात है हां ये गलत है क्या। क्योंकि सब ये बात जानते हैं सब को पता हैं वो जहर खाते हैं जहर भी वही देता है, और इलाज भी वही करवाता है, एक ही इंसान, फिर भी कोई आवाज क्यों नहीं उठाता, क्योंकि सब को अपनी जान प्यारी है, आज सौ लोग आये थे, कल चार सो लोग आएंगे, सब को मारोगे, हाँ मारूंगा, मेरी बात सुनो, वो हमारा पीछा क कर रहे थे, अगले स्टेशन पर हत्यार लेकर खड़े होंगे, कैसे बचोगे उनसे, ये जिद छोड़ दो, कोई एक जगा दिखाओ जहां पर मिलावट नहीं है, सब को छोड़ दूगा, इस देश में ऐसी कोई जगे नहीं है, देख भाई, अच्छा काम करने के लिए भी चार लोग चाहिए, उन चार को इकठा करने के लिए जो पहल चाहिए, वो मैंने की है, बाकी तीन कभी नहीं आएंगे, तुम ही पहले इनसान बनोगे, और आखरी भी, सब को अच्छा खाना मिले बच्पन से, यही मेरी इच्छा है, यही सपना है, यही सपना है, तुम्हा खुन ही खुन है, मान जाओ, वरना हम सब बली चड़ जाएगे, तो घबतार निकला, देख मेरी बात सुन, तुझे मरना ही होगा, अगर मैंने तुझे नहीं मारा, तो वो मेरे बीवी बच्चों को मार देंगे, मैं तो तभी मर कया जब तोने चाको निकला, वो जनात का मा और बाप सब तुझे तुझे था, मेरे अपने भी चाहते हैं कि मैं मर जाओ, जब मैं जीते जी किसी चीज में मिलावट को बरदाश्ट नहीं कर पाया, तो अपनी मौत में मिलावट कैसे बरदाश्ट कर पाऊंगा, एक बात याद रखना, मेरी जिन्दगी और मौत उनके हाथों में नहीं, पर उनकी मौत मेरे हाथों में ही लिखी हुई है, मैं रहूँ या ना रहूँ मेरा सपना, हमेशा जिन्दा रहेगा, हेलो, कहा, ठीक है मैं देखता हूँ, होई, चल गाड़ी घुमा, जाके देख, जिन्दा है या मर गया, पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दे इसे, उसके बाद समंदर में फेग दियो, मैंने अपने सपने को पूरा करने के लिए अपनी खुद की जिन्दगी दाओ पे लगा दी, जिन तीन शैतानों ने पैसो के लिए खाने को जहर में बदल दिया था, मैंने ही तुम्हारे जरीयों उन्हें उनके करमों की सजा दी थी, पाद समया थाद सिन्दगी थी तुम्हार थाद समयान के लिए अपना थाद प्रफ़ थाद भी तुम्हार खहाई! खखव खरसाए माइर हक, खरसाए की अउ Cr हक खब खब माइ radi negatively खबाई कि आपके जाने दो कि आपके दर्मादा खोले रहे कि आपके जाने लगे जो मैंने किया वो सही था जलतot ये दिटा तुमने पाप किया तुम किसी की जान कैसे ले सकतेओं उन मुझरिमों को कानून सजब नेगा कानून तो उनेश्फ ही नहीं सकते से उनने सकता है जोती तुम मुझे तो अब जो भी कहलो अपने पापको पुण्य नहीं बना सकते हैं। तो क्या चाती हो तुम मुझसे? तौर चले जो मुझसे! तो नहीं हो सकता, अभी दो शैतान और बचे हैं। जो करना है करो पर प्लीज किसी के खुन से मेरे हाद गंदे मत करो! तुम जैसे इंसान को प्यार किया सोच कर भी शर्माती है अब मेरे करीब आने की सोच ना भी मत अगर तुमने मुझे एक और खुन करने के लिए मजबूर किया तो मैं अपनी जान दे दूंगी मुझे अपनी मा की सोगंद है इतनी बड़ी सोगंद मत खाऊ जोती जो लोग आ जाओ अट अरे हमत है तो सामने आ जानना चाहते हो मैं कौन हूँ मैं हूँ फूट सेफटी आफिसर जगा शांत पांतर शांत अगर वो कर इंसान होता तो उसके टुकले टुकले करके उसे जहनलूं भेज़ देते पर वो तो एक प्रेदात्मा है उससे उसी की तरीकर से ने पटना होगा और वो मैं जानता हूँ संधिया आज जोदी मिसमी आई लगता है आज उन्होंने छुट्टी ले लिये एक अंडा कम पड़ी गया यह ले लो क्या जमाना आ गया दुनिया कितनी बदल गई है आज कल के भच्चे तो समझ से ही पर है अब उस जगन को ही देख लो जब वो हमारे घर आया था कैसा नाटा कर रहा था एकदम शरीफ एकदम नेक जब थोड़ा सा करीब से देखा एकदम छूठा और मकार निकला उस दिन तो पोल रहा था वो तुमें छोड़ कर और किसी को देखेगा भी नहीं और अब देखो जड़ा उसको परदेश में नौकरी मिल गई है तुम से जादा उसे तरक्की प्यारी लगी मुझे लगा कि परदेश से जवाब देगा वहां से वापस आकर तुम से शादी करके तुम ही भी माह ले जाएगा एकदम गलत सोच रहा था मैं वह आपको क्या जवाब देगा जो इस दुनिया में ही नहीं जगन की मौत की बारे में आप से पहले ही मुझे बता चल गया हलो मैडम प्लीज जल्दी आया है मुझे कुछ सबज नहीं आ रहा है सारे बच्चों को एडमिट करवारा बढ़िया ऑस्पिटल डॉक्टर भी कुछ बताने से मना कर रही है कि मूझे जग निगली सारे बच्चे बेहुश हो गए हें भुपान क्या होगे बटा एम्पूलेस मुलाओ सब को खाऊ चारफ डिकर किरफ़ा आरा है पांसी के गवर्मेंट हाई स्कूल के बच्चे खाना खाते खाते अचानक ही बेहोश हो गए मौत के मुँ में समाई बच्चों को हॉस्पिटल में अगमिच किया गया है दॉक्टर्स की एक टीम इमर्जन्सी बॉर्ट में उनका इलाज कर रही है उनके मुताबिक सभी बच्चों की हालत बेहत गंभीर है कि दॉक्टर देखो क्या कर रहे है ठीक हो जाए कर दोक्टर देखो इसो क्या हो गया कि दॉक्टर में अच्छे से बढ़के बड़ा डॉक्टर बनूंगा टीचर तभी तो मेरे जैसे आप आईज बच्चों का बहुत ही बढ़िया इलाज कर पाऊंगा पढ़ाई खत्मों होने के बाद मैं खूब कमाऊंगी तब भी तो मैं दूसरों को खाना खिला पाऊंगी अज की ताजा खबर तिलक नगर के गवर्मेंट हाई सेकंडरी स्कूल में दस स्टूडेंट्स अजानत बेहोश हो गए और पांच की मौत हो गई इस हादसी की बज़ा थी स्कूल के बाहर मिलने वाली मिलावत वाली आईस्क्रीम हेल्फ मिनिस्टर ने इस पुरी घटा पर अपसूस ज़ताया है और कहा है कि अवरादियों को सजा मिलेगी ये खाबर सुनकर मुझे बहुत ही दुख हुआ स्कूल में सुरक्षा इंतिजाम बहुत ही बढ़िया था लेकिन बच्चे बाहर जाकर आईस्क्रीम वगरा खाते हैं उसकी वज़ेसे ये घटना घटी है हम मरने वाले बच्चों को पांच लाख और इनकी सरजरी हुई है उन्हें एक लाग का बाता करते हैं देखा मेडम कितनी असानी से अपनी गलती उन्हें दूसरों में डाल दी और वो बाहर की आईस्क्रीम खाकर बेहोश नहीं हुए थे लांच स्कीम में आने वाले अंडों से बेहोश हुए थे जिस इसने अंडे काई सब एक एक करके बेहोश हो गए थे मैडम जिने ने अंडे नहीं काई सब ठीक है इन सभी बच्चों की मौत की असली बज़ाएं मैडम केसी बदल दिया इन्होंने बटकुनात का पापा आजाईए आगे आईए और साइन कर दीजिए रोग जाओ कोई भी अपने बच्चे की बॉड़ी नहीं ले जाएगा मरने वाला एक भी बच्चा आइस्क्रिम खाकर नहीं मरा वो सब के सब स्कूल में लंच खाकर मरे थे जब तक सचाही सामने आप तो सवाल उठाने को कहती है लेकिन अपना मूपंद करने के लिए हमें पांच लाग रुपए मिल रहे है मैडम मेरी बेटी मेरा कर्ज उतार कर गई जब मेरे घर में आपाइस बंच ने जनम लिया सोचा क्या सिंदी की दुखा उपसे मैं पर आज मो अपनी सिंदी की देखर चला गया इनके दिये पैसे लेने और काग़ पर जाहित करने के अलाबा मेरे बस कोई जारा नहीं था वेड़ा इसकी वज़े मिलावट है हम चोटे लोग ऐसे में क्या कर सकते हम सब मजबूर है जोती आप ही चुप-चप हार मान रहे हैं सर हमारा काम बच्चों को सिर्फ पढ़ाना लिखाना होता है हम कातलों को सजा नहीं दे सकते कभी नहीं बेटी दॉक्टर तुम हुए मैं चार डिग्रियां क्या ले ली किसी पर भी उङली उठा लोगी क्या मैं बीबीएस डॉक्टर हूं और तुम पांच वी की टीचर मैं क्या कर रहा हूं यह मैं तुमसे बेहतर जानता हूं उनके घरवाले मान गए तो तुमें क् प्रब्लम है मुझे भाशन देने की बजाए बाहर लोगों से मिलो मुझे पता है किससे मिलना है और क्या करना है प्रब्लम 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 है हुआ अभला हुआ हुआ अभला हुआ, हुआ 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 îne हु奏 पर Woo य्वा कर varit हुआ हुआ गह कर रह आतर हुआ च computeमा बहु deal कि लिए बहुत में सबके सुआता भी डिया है ओ Tuv लग लग ओ लग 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 Running लृड़्ब लॉब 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 लॉबॉब लग लुब देखा अब अब जाकर का लिजी में ठंटक पहुंचें इसे हमेशा के लिए ठिकाने लगा दो ये काटा भी हट गया तुम्हारे रास्ते से आब ये आत्मा तुम्हें नहीं जताएगी पर आभी से इतना खुश होने का जरूरत नहीं पूरी आत्मा का खात्मा करना बहुत आसान होता है लेकिन अच्छी आत्मा को खत्म करने में वक्त लगता है हम कल सूरज ढूबने का बात मैं इसको पूरी तरह से अपने काबु में कर पाएगा अगर इस प्रेत आत्मा को अमेशा के लिए शांत करना चाहते हो तो ये जिस भी शरीर को धोरन करे और तुम से बदला लेने आती है तो उस शरीर को फिनिश करना होगा उसे जला कर उसकी राख गंदे नाले में बहानी होगी तुमने जगन की राख को समंदर में बहा कर सबसे बड़ी खलती की थी इसे ओ आत्मा और भी ज्यादा शुद्ध और ताकतवर हो गई और तुम से बदला लेने लौट आई अब उस लड़की को लाओ और उसे जला कर उसकी राख को गंदे नाले में बहाना होगा मैंने तुमसे पहले ही कह दिया ना कि पॉसीबल नहीं है फिर क्यों पीछा कर रही हो इस लैब रिपोर्ट में अंडो में मिलावट होने की बात लिखी है सर ये सब बेकार है डॉक्टर ने खुद सर्टिफाई कर दिया है कि मौत आईसक्रीम खाने से वही थी पुलिस ने एफाई यार धर्च कर लिया है और उस आईसक्रीम वाले को अरेस्ट भी कर लिया है और हेल्थ मिनिस्टर भी इस पर भयान दे चुके हैं तुम्हारी इस रिपोर्ट से हम कुछ नहीं उखार सकते और तुम कह रही हो केस लड़ो केस लड़ो किस अधार पर सक्षाई को सामने लाना बस इतना ही ना लाव रिपोर्ट इस दुरिया में सक्षाई का बस यह अहाल होता है हम करें लड़की खतरा क्यों मोल लेती है तेरा अशिक तो मर चुका है ना चुक चाप घर पर बैठकर उसकी मौक का मातम क्यों नहीं मना दी टीचर तो दिल की अच्छी होती है ना तिर हमें क्यों सता रही है तो मुझे जाने दूँ तुझे जाने दूँ और उसे आने दूँ ताकि वो फिर से तांडव मचाए दोनों ने मिलकर नाक में दम कर दिया है चला जागर तूने सच कहा था मैं ही गलप सोच रही थी मैं गलप थी कहा ओ तुम जागर लो जाओ कर दो कर दो ओूँ दोना पिकाए से कि अधिया रूजा सब कुछ दिखाना मेले यही सपना था ना तुम्हारा इने की वज़ा से पांच महसुम बच्चे वाहरें गए जैकुर्ष प्लीज इने किसी और की जान से मत खेन ले दो इन सब को मौत के गाट उतार दो मार डालो इने आग लगा दे से है है कि अति अधितनी बार चलाओके मुझे बद्टाठ जे के शिर कछो है? इल कर शिर के से अ या न भाग आसे, न भाग ने दो आगजे न है जो बाग यहां आसे न भागने भागने भाजा आसे है उपर वाले प्लीज इस प्रेट से बचा ले मुझे लगता ये प्रेट आत्मा मुझे मार के ही दम लेगी कि अर दर सकता अना ले पम हम लेगा ये सकता मुधे करता दर दो व मुदेशन किए औ कैसे टाओा की पाओा? क्या झाज हो खएग अ घुए झा किलों हृग तू कुछ भी कर ले मरेवे को मार नहीं सकता है तू कर लाख कर लाख कर बाख कर लाख कर ले मिदू हम क Из Schuld Switzerland हो जो अंग हम टूप ढूऑ हे अरो अरो अ हे अच्थ सेस्ग जो खना तक तो तो ङॉचिए मचा बाचो ऑचेव हुच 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 मतनार फुपचा अबता अबता बचाओ, बचाओ, प्लीज, बचाओ, मुझे छोड़ दो, प्लीज, मुझे नहीं मरना है, मरेगा, जरूर मरेगा, खाने को जहर बनाने वाले कांत ऐसा ही दर्दनाक होना चाहिए, मुझे छोड़ दो, जाने दो, नहीं जाने दूँगा, तू वो दरिंदा है जो पैसो के ल सिगरेट के पैकेट पर भी कैंसर की वार्निंग लिखी होती है शराब की बोतल पर भी लिखा होता है यह सेहत को बर्बाद कर सकती है आने वाले वक्त में ऐसी वार्निंग डाल चावल मसालों घी तेल और बच्चों के दूद पर ना आए इसे लिए मैं आज तुझे खत्म करके रहूंगा तुझे जीने का कोई हग नहीं है जोड़ तो मुझे तुझे से पापियों को मारने के लिए हर जनम में पैदा होंगा मैं तुम जहां जाओगे मुझे अपने साथ पाओगे मैं जन्मों जन्मों तक तुम्हारे साथ चलोगे अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता तुम जन्मों मेरे की तुम्हारे साथ चाहरे से और के अविए कुछ शना ईत्रello も पमारने को जबिए। झाल झाल